हाय गाइस, एक ऐसे इंडक्शन कुकर के बारे में बात करने जा रहा हूँ जो टच कंट्रोलर इंफ्रारेड कुकर। ये induction cooker made in India का है। इस पे फिंगर और टाइमर का निशान भी दिया गया है। इस इंडक्शन कुकर का इनपुट वोल्टेज 220 चाहिए और इसका फ्रीक्वेंसी 50 हेनरी है और इसका पावर है 2000 वाट। इस आइटम का नाम है इंफ्रारेड और इंडक्शन कुकर और ऑल इन वन। अब इस बॉक्स को ओपन कर देते हैं। इसको अच्छे से पैकिंग किया गया है कि ग्लास टूटे ना। वाह गाइस, इंफ्रारेड कुकर का नीचे का बॉडी स्टील का है। जो स्टार का सिंबल बनाया गया है उतना ही साइज में इंडक्शन कुकर हीटिंग होगा। और यहाँ है डिजिटल मीटर इंडक्शन कुकर का, और यहाँ है इंडक्शन कुकर का रीडिंग शो करने के लिए। और इसके दोनों तरफ में हैंडल भी लगाया गया है और इसका फ्रेम भी स्टील का ही है। और इसमें जो कटिंग किया गया है फैन का हवा निकालने के लिए, जो इंडक्शन कुकर के ऊपर ग्लास का यूज किया हुआ है वो ग्लास टफन ग्लास है। इस इंडक्शन कुकर में एक चीज और प्लस किया गया है, वो है इसकी जाली। इसका यूज इस पे कोई भी खाने वाला चीज उबाल सकते हैं। अब इंडक्शन कुकर में 220 वोल्ट इनपुट दे देते हैं। इसके बाद प्लग को लगा देते हैं और हमारा इंडक्शन कुकर में पावर सप्लाई आ चुकी है और ये इंडिकेटर ग्लो हो रहा है। अब हम अपने फिंगर को इस पे टच करते हैं। जैसे ही हमने टच किया वैसे ही हमारा इंडक्शन कुकर ऑन हो चुका है। ऑन हो जाने के बाद टच करके पावर दे देते हैं। ये 2000 वाट रीडिंग शो कर रहा है। ये इंडक्शन कुकर 2000 वाट का रीडिंग शो कर रहा है। और ये माइनस वाला रीडिंग को घटाने के लिए और ये प्लस वाला जो है ये रीडिंग को बढ़ाने के लिए है। तो ये हमारा इंडक्शन कुकर काफ़ी हीट हो चुका है। अब हम इस पे कोई भी चीज़ उबाल सकते हैं। सबसे बड़ी बात ये है कि इसके साइड में ग्लास हीट नहीं होता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें। ऐसे ही नया नया वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए नमस्कार, अगले वीडियो के लिए इंतजार।